आप सब को मेरा नमस्ते अभी मैं आपको वेजिटरीन और नॉन वेजिटरीन रेसिपीज बाहरा महिने से लेके अठारा महिने के बच्चे के लिए कैसे बनाना है वो मैं आपको टुटल दिखाऊंगी भी बढ़िया से टुटलल है अभी वच्चा एक साल का हो गया मतल bleiben प्री बच्चे को जो आप खाएंगे वही बच्चा घय Wash चिक कि आप थोड़ा सा नमग भी डाल सकते उसमें बच्चे की बादत भी आने के चालू हो गये बच्चे के बहुत सारे दात भी होता है, एक साल के बचे को, तो आपको भी बिल्कुल दने के जरूरती है, आपको ध्यान रखना है कि कोई कड़क खाना ना दे, मुंफली है, मुंफली का दाना ना दीजिए, उसको पीस के उसका पावडर खाने में डाल सकते है, कोई भी जो फलियां है, कड़क नहीं होन है, जंग फूड जैसे मैंने आपको पहले बताया, जंग फूड बिल्कुल नहीं देना है आपको, और मुझे डेफिनिटली, आम शूर कि आपको यह हमारे जो डो रेसिपीस की टुटॉल से आपको बहुत ही अच्छे लगेंगे, धन्यवाद. 12-18 मेहने के शिशों के लिए शाकाहरी खाने पर बने स्पोकन टुटोरियल में आपका स्वागत है, इस टुटोरियल में हम कुछ पोशक तत्वों से भरपूर शाकाहरी खाना बनाना सीखेंगे. एक साल की उम्रे के बाद शिशों तेजी से बढ़ते हैं, उनकी पोशक तत्वों की जरूरत उम्रे के साथ बढ़ जाती है. इन जरूरतों को पूरा करने के लिए अलग-अलग तरह के पोशक तत्वों वाला भोजन दिया जाना चाहिए. उन्हें रोज लग-भग 110 किलो कैलोरी की जरूरत होती है. शिशु को कितना भोजन चाहिए, यह उसकी गतिविधी और बढ़ने के तरीके पर निर्भर करता है एक अन्य टुटोरियल में पूरा काहार के बारे में अधिक बताया गया है. क्रुपया इन टुटोरियल के लिए हमारी वेबसाइट पर जाएं. आईए अब कुछ शाकाहरी खानों को बनाना सीखते है. सबसे पहले हम सीखेंगे सावा उतप्पम. इस खाने को बनाने के लिए आपको जरुरत होगी सावा के दो बड़े चमच, एक बड़ा चमच काले चने, दो बड़े चमच कद्दू कस की हुई गाजर, पाव कटा हुआ टमाटर, और तीन चमच भुने तील. मैं एक उतप्पम के लिए देड़ चमच बीच इस्तमाल करूँगी. इससे दो उतप्पम बनेंगे. आपको इसकी भी जरुरत होगी नमक की एक चुटकी और एक चमच घी. तरीका सावा और काले चने को एक साथ धोकर आट घंटे के लिए भीगो दे. बाद में उन्हें एक मुलायम गाढ़े घोल में पीस ले. पेस्ट को पानी जैसा न बनाए. इसे कटोरे में निकाल ले और किसी गर्मस्थान पर साथ से आट घंटे के लिए खमिर उठने के लि सब कुछ अच्छी तरह मिला ले. अब एक कढ़ाय में घी गरम करे और एक चमच पेस्ट डाल कर बराबर से फैला दे. उत्तपम के थोड़ा पक जाने के बाद उसके उपर देड़ चमच तील डाले. धकन से धककर फीर से तीन से चार मिनट तक पकाएं. सावा उत्तपम तयार है. यदि सावा नहीं है तो आप रागी या ज्वार भी ले सकते हैं. कोद्रा या कुटकी भी इस्तमाल कर सकते हैं. दूसरा हम सीखेंगे कंगनी खिचडी. इसको बनाने के लिए आपको जरुरत होगी एक बड़ा चमच अंकुरी थरी मूंग, कंगनी के दो बड़े चमच, एक बड़ा चमच कटा हुआ प्याज, एक बड़ा चमच कटा टमाटर, और दो से तीन बारी कटी हुई आपको इसकी भी जरुरत होगी आधा चोटा चमच पीसी हुई काली मिर्च, चुटकी बर हल्दी पावडर, आधा चोटा चमच अजवाईन, एक चुटकी नमक और एक चमच घी सबसे पहले मैं आपको अंकुरन की विधी बताऊंगी, हरी मूंक को रात भर भीगो दे, अगले दिन इन्हें चान कर मलमल के कपड़े में बांध ले, इसे किसी गर्म जगह पर 6-8 घंटे के लिए छोड़ दे, या जब तक अंकुर दिखाई न दे, अंकुरी थरी मूंक को बाद में लेने के लिए अलग रख दे, इसके साथ ही कंगनी को धो कर 8-10 घंटे के लिए भीगो दे, प्रेशर कुकर में घी गरम करे, अजवाइन डाले और कुछ मिनट के लिए भुने, इसमें प्याज डाल कर हलका भुरा होने तक भुने, इसके बाद फुलगो भी और हरी मुंग डाले, अच्छी तरह मिलाए और नमक, मसाले और एक कप पानी डाले, इसे कम आज पर 3-4 सीटी तक पकाए, कुकर से प्रेशर निकलने दे और खिचडी को कटोरे में निकाल लीजिए, कंगनी खिचडी तयार है, अगर कंगनी नहीं है तो आप कोदो या कुटकी ले सकते है, सावा भी लिया जा सकता है, तीसरा हम सीखेंगे हरी मतर और पनीर कटलेट, इसे बनाने के लिए आपको जरूरत होगी आधा कप हरा मतर, आधा कप कसा हुआ पनीर, एक बड़ा चमच भुना हुआ बेसन, दो बड़े चमच कदूकस किया हुआ चुकंदर, और दो बड़े चमच कदूकस की हुई गाजर, आपको इसकी भी जरूरत होगी, पाव छोटा चमच जीरा पावडर, पाव छोटा चमच धनिया पावडर, एक चुटकी नमक और एक चमच घी, तरीका, हरे मतर को 6-10 मिनट के लिए स्टीमर में भाप लगवाए, मतर को ठंडा ह होने दे, पनीर और मतर को दरदरा पीस ले, मिश्रन को कटोरे में निकाल लीजिए, इसमें बेसन, चुकंदर, गाजर, मसाले और नमक डाले, सब कुछ अच्छी तरह मिला ले, मिश्रन को बाट ले और उसमें 4 कटलेट बना ले, कढाई में घी गरम करे, और कटलेट को दो हीर के कटलेट तयार है, चोथा हम देखेंगे कई सारी अंकुरित फलियों की सबजी, इसे बनाने के लिए आपको जरूरत होगी दो बड़े चमच अंकुरित हरीमुग, अंकुरित मोट के दो बड़े चमच, दो बड़े चमच अंकुरित चने के दाने, एक बड़ा चमच ताजा कसा हुआ नारियल, पाव कटा हुआ प्याज और पाव कटा हुआ टमाटर, आपको इसकी भी जरूरत होगी, पाव छोटा चमच जीरा, आधा छोटा चमच हल्दी पावडर, पाव छोटा चमच जीरा पावडर, पाव छोटा चमच धनिये के बीज का पावडर, एक च मच घी इस टुटोरियल में अंकुरन का तरीका पहले समझाया गया है कृपया उसी तरीके का पालन करें ध्यान दे कि अलग-अलग चीजों को अंकुरित होने में अलग-अलग समय लगता है इसलिए तीनों अलग पलियों को अलग-अलग भिगो दे चलिए आगे बढ़ते हैं अंकुरित दानों को तीन सीटी के लिए कुकर में पकाए प्रेशर को निकलने दे और फिर कुकर का धक्कन खोल दे एक पैन में घी करम करे और जीरा डाले और उन्हें अच्छी तरह से भून ले अब इसमें प्याज डाल कर सुनरा होने तक भूने इसमें टमाटर डाले और नरम होने तक पकाए पके हुए अंकुरित दाने नमक और मसाले डाले और इसे पाच मिनट तक पकने दे अंत में नारील डाले और अच्छे से मिलाए कई सारी अंकुरित फलियों की सबजी तयार है ये सभी बताए गए खाने प्रोटीन, मैगनेशियम, कैलशियम और इस वास्त के लिए इन सब चीजों को अपने शिशू के हर रोज के खाने में शामिल करें अब यह टुटोरियल यही समाथ होता है यह स्क्रेप्ट बेला टोनी द्वारा अनुवादित है मैं स्नेहां किता अब आप से विदा लेती हूँ हमसे जुडने के लिए धन्यवाद 12-18 महने के शिशों के लिए मावसाहरी खानों पर बने स्पोकन टुटोरियल में आपका स्वागत है इस टुटोरियल में हम सीखेंगे 12-18 महने के शिशों के लिए उर्जा की जरूरत कुछ मावसाहरी खाना बनाने के तरीके एक साल की उम्र के बाद शिशु तेजी से बढ़ते हैं उम्र के साथ उनकी पोशक तत्वों की जरूरते भी बढ़ती जाती है इन जरूरतों को पूरा करने के लिए अलग-अलग तरह के पोशक तत्व वाला भोजन देना चाहिए उन्हें पूरे भोजन से लग भग 110 किलो कैलरी की जरूरत एक दिन में होती है एक कप भोजन दिन में पांच बार देना चाहिए इसे तीन जरूरी भोजन और दो नाश्टे के रूप में दिया जा सकता है ध्यान दे कि एक कप लग भग 250 मिलिलीटर या 16 बड़े चमच भोजन होता है हमेशा याद रखे कि ताजा पका हुआ घर का बना खाना ही शिशु के लिए सबसे अच्छा होता है अगर शिशु के खाने को संभाल कर रखना है तो इस पर बना हमारा टुटोरियल देखे जादा जानकारी के लिए क्रिपया हमारी वेबसाइट पर जाएं पूरक आहार के बारे में अन्य टुटोरियल में बताया गया है क्रिपया इन टुटोरियल के लिए हमारी वेबसाइट पर जाएं चलिए शुरू करते हैं पहला सीखेंगे मक्खन और लहसुन के बने जिंगे इसको बनाने के लिए जरुरी सामगरी है 80 ग्राम जिंगे एक बड़ा चमच कटा हुआ लहसुन दो बड़े चमच कटा हरा धनिया आधा निम्बू पाव छोटा चमच काली मेर्च पाउडर एक बड़ा चमच मक्खन, स्वादा नुसा नमक सबसे पहले जिंगे को अच्छी तरह से धोकल साफ कर ले जिंगे के सीर और पूँच को हटा दे चाकू के साथ सावधानी से जिंगे को पीछे की और एक छोटा सा चीरा बनाए फिर चाकू की नोक या अपनी उंगलियों से धागे को बाहर निकाले और इसे फेंग दे ऐसे ही दूसरी तरफ भी करे एक पैन में थोड़ा मक्खन गरम करे कटा हुआ लहसुन डाले और एक मिनट के लिए भुने फिर इसमें साफ किये हुए जिंगे डाले और धीमी आँच पर पकाए नमक काली मिर्च पाउडर डाले और अच्छी तरह मिलाए उपर से निम्बु का रस चिड़के और हरे धनिये से सजाए मक्खन और लहसुन में बने जिंगे तयार है अगला है भरवा अंडे इसको बनाने के लिए आपको जरूरत होगी दो उबले अंडे एक बड़ा चम्मच गाढ़ा दही एक बड़ा चम्मच कटी हुई शिमला मिर्च एक बड़ा चम्मच कटा हुआ गाजर आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर स्वादा नुसार नमक तरीका उबले अंडे को आधा काट ले अंडे के जर्दी अलग करे और एक कटोरे में निकाल ले इसमें गाढ़ा दही सबजिया नमक और काली मिर्च पाउडर मिलाए आप शिशु के पसंद का कोई दुसरा मसाला भी डाल सकते है साब कुछ अच्छी तरह से मिलाए और अंडे की जर्दी को साफ चमच या हाथ से मसल ले मिश्रन को वापस उबले अंडे के सफेद भाग पर डाले इसे अच्छे तरीके से सजाएं और शिशु को परोसे अब तीसरा सीखेंगे सूखे पेड़वे मसाला इसे बनाने के लिए आप आसानी से मिलने वाली किसी भी सूखी मचली का इस्तमाल कर सकते है मैं सूखे पेड़वे का इस्तमाल करूँगी जरूरी सामगरी है 20 ग्राम सूखे पेड़वे आधा प्याज, आधा टमाटर, लहसुन की 2 से 3 कलिया 4 से 5 करी पत्ते, एक कोकम या बिना बीजवाली इमली जरूरी मसाले है पाव चमच हल्दी पावडर पाव छोटा चमच लाल मिर्च पावडर पाव छोटा चमच धनिया पावडर तरीका सूखी मचली के सीर और पूँच को हटा कर साफ करे उन्हें 30 मिनट के लिए पानी में भीगो दे नमक और गंदगी हटाने के लिए इन्हें अच्छी तरह धोले फिर पानी निकाल दे एक पैन में तेड़ गरम करे और उसमें कटा हुआ लहसुन और करी पत्ता डाले कटे हुए प्यास डाले और हलका गुलाबी होने तक भूने फिर टमाटर, कोकम और मसाले डाले इन्हें अच्छी तरह मिलाए और इसे एक से दो मिनट तक भूने इसमें साफ की हुई पेड़वे मिलाए आप एक से दो बड़े चमच पानी डाल सकते हैं और धीमी आँच पर कुछ मिनट तक पकाएं सूखा पेड़वे मसाला तयार है आखरी सीखेंगे मटन का दलिया इसे बनाने के लिए जरूरी सामगरी है सो ग्राम बिना हड़ी का मीट एक बड़ा चमच कुटकी आधा कप मिश्रित डाले एक कटा हुआ प्याज एक छोटा चमच अद्रक लैसुन का पेस्ट मुठी भर धनिया पत्ती आधा नीमभू जरूरी मसाले है आधा चमच हल्दी पावडर आधा चमच जीरा पावडर आधा चोटा चमच धनिया पावडर पाव चोटा चमच गरम मसाला स्वादा नुसार नमक और एक बड़ा चमच तेल या घी ले प्रक्रिया डालों को धोकर 6-8 घंटों के लिए भीगो दे इसी तरह एक अलग कटोरे में कुटकी को भीगो दे मटन के टुकडों को धोकल साफ कर ले इस पर अध्रक लहसुन का पेस्ट लगाए इसे 20 से 30 मिनट के लिए अलग रख दे प्रेशर कुकर में तेल या घी गरम करे इसमें कटा हुआ प्याज डाले और हलका सुनेरा होने तक भुने इसमें डाले और कुटकी डाले मटन के टुकडे और सारे मसाले भी डाले सब कुछ अच्छी तरह मिलाले एक गिलास पानी डाले और 15 से 20 मिनट तक कुकर में पकाए तेज आँच पर एक सीटी आने तक पकाए एक सीटी आने के बाद आँच धीमी कर दे और 10 से 15 मिनट तक पकाए कुकर का प्रेशर अपने आप निकलने दे और फिर धक्कन खोले दलिया को प्याले में निकाल लीजिए चमत से मटन के टुकडे निकाल ले तुकडों को ठंडा होने के बाद साफ हातों से इन्हें बारिक-बारिक कर ले फिर इसे वापस दलिया में डाल दे निम्भू का रस छिड़के और हरे धनिये से सजाए मटन दलिया तयार है ये सभी खाने प्रोटीन, आईरन, कोलीन और जींग के अच्छे स्त्रोथ है यह विटामिन B12, विटामिन D, फोलेट, पोटाशियम और मैगनेशियम से भी भरपूर है अच्छे स्वास्त के लिए इन सभी खानों को शिशू के खाने में शामिल करे अब यह टुटोरियल यही समाप्थ होता है यह स्क्रिप्ट बेला टोनी द्वारा अनुवादित है मैं स्निहा किता देवगेकर अब आप से विदा लेती हूँ हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद झालिए।